Hello everyone, welcome to the YouTube channel of G.I. Judicials. आईए आज समझते हैं हम abortion laws के बारे में. क्या कहता है हमारा कानून abortion के बारे में? क्या abortion legal है या हमारे law में abortion illegal है? Abortion होता क्या है? Abortion मतलब गर्बपात. Abortion किसी भी महिला के लिए एक बहुत ही पीड़ा देने वाला फैंसला होता है. कोई भी महिला कभी भी अपने जीवन में abortion नहीं करवाना चाहेगी अगर उसकी मजबूरी नहीं हो तो. समझते हैं abortion को The Medical Termination of Pregnancy Amendment Act 2021 के माध्यम से. MTP Act abortion के लिए बना हुआ एक Act है. आईए जानते हैं abortion होता क्या है? Abortion का मतलब होता है End of Pregnancy by using surgery or taking medicine. Medical treatment के द्वारा Pregnancy को खतम करना Medical treatment द्वारा गर्बपात करवाना Abortion कहलाता है. Abortion की जरूरत क्यों पड़ती है? Abortion की जरूरत मैंने आपको बताया कोई भी महिला मजबूरी में ही abortion करवाईगी. वो मजबूरियां क्या हो सकती है? Medical reason हो सकते हैं कि उसकी body अभी birth करने के लिए capable नहीं है. उस woman की जान को risk है अगर वो pregnant होती है या बच्चे को जनम देती है तो. Mental conditions हो सकती है कि pregnancy की वज़े से वो anxiety से struggle कर रही हो महिला और वो अभी mentally उस बच्चे के लिए prepare नहीं हो. Financial conditions हो सकती है कि वे अभी financially बच्चे की परवरिश afford नहीं कर सकती. Relationship issues हो सकते हैं मतलब उस तरह की relationship में वो महिला नहीं थी कि उस बच्चे को एक stable family provide कर सके यह career issues हो सकते हैं कि उस unplanned pregnancy की वज़े से उसका career disrupt होगा उसकी education पर effect पड़ेगा. इसी तरह की situations में अगर कोई महिला अपने बच्चे को abort करवाना चाहे तो abortion करवाने के लिए हमारे law में कौन से provisions दिये हुए हैं? वैसे abortion एक illegal offense है IPC के section 312 में और section 314 में abortion के लिए abortion को criminalize किया गया है section 312 बताता है कि अगर कोई voluntarily मतलब जान बूच के किसी महिला का बच्चा miscarriage करता है abortion करवाता है कोई भी medical practitioner या कोई भी doctor तो वो section 312 में punishable offense है जिसकी सजा 7 साल तक है ऐसे ही section 314 में बताये गया है कि उस abortion के दोरान अगर woman की death cause होती है तो life imprisonment तक की सजा है बच ये बात हुई voluntarily उस महिला की consent के बिना बच क्या अगर महिला की consent है तो वो abortion करवा सकती है और करवा सकती है तो कहां provision given है कि वो abortion करवा सकती है तो देखते हैं 1960 तक तो abortion criminalized था 1960 तक हमारे पास abortion के लिए कोई भी law नहीं था MTP भी नहीं था 1960 में government को realize हुआ कि हमें abortion के लिए एक law लाना चाहिए जिसके लिए शान्तिलाल शाहजी कमेटी का गठन किया गया शान्तिलाल शाहजी एक medical professional थे जिनोंने इस committee की recommendation से abortion को legalize करने के लिए अपनी report submit की 1964 में committee ने recommend किया कि abortion legalize होना चाहिए और safeguards को ध्यान में रखते हुए abortion करवाया जा सकना चाहिए देखे abortion तो पहले भी होते थे बट वो काफी unsafe होते थे और illegal तरीके से होते थे जिसकी वज़े से maternal mortality rate काफी कम हो रहा था जिसकी वज़े से child और woman की mother की दोनों की जान को बहुत खतरा रहता था तो safely abortion करवाये जाएं जहां उनकी जरूरत है उसके लिए इस committee ने recommend किया और इस committee की recommendation को देखते हुए हमें Medical Termination Act 1971 मिलता है Medical Termination Act 1971 1st April 1972 को force में आया था Medical Termination Act MTP Act बात क्या करता है MTP Act उन situations की बात करता है जहां पे registered medical practitioner abortion करने के लिए authorized हैं और वो उन situations को highlight करता है जहां पे pregnancy को terminate किया जा सकता हो वो time period भी mention करता है कि pregnancy को terminate किया जा सकता है MTP Act 1971 में देखे 12 weeks से लेके 20 weeks तक का time period mention है कि abortion को 20 weeks तक किया जा सकता है अब इसके बाद इसमें amendment आ चुकी है जिस amendment की बाद में starting में कर रहा था amendment act 2021 तो हम amendment act के तुर इसको समझेंगे पर पहले देखे 1971 वाले act में 20 weeks तक का time period गिवन और उसमें mention है if pregnancy is caused by rape और result of any failure of any device method used by any married woman married woman 1971 में mention married woman मतलब 1971 कहता है कि अगर married woman की unwanted pregnancy होती है despite उन्होंने वो pregnancy नहीं चाहिए थी तो उसको abort किया जा सकता है but क्या MTP 1971 act sufficient था क्या उसमें amendment की जरूरत थी तो अगर थी तो क्यों थी इस बात को समझने के लिए देखते हैं हम कुछ case laws जैसे की सुचित्रा शिर्वास्तव वर्सिस चंदिगड़ administration 2009 जिसमें एक वुमेन का रेप होता है और फिर वो pregnant होती है and court order to terminate the pregnancy but women wanted to keep the child so supreme court allow to exercise her choice here the matter comes as of her choice same अगर हम देखें संगीता बैन अर्विंद भाई नायक वर्सिस स्टेट अफ गुजरात में इस case में अगर हम देखें तो court deny करता है एक वुमेन को child को abort करने के लिए गुजरायत high court petition reject करता है 14 year old rape victim की क्योंकि वो 24 week of अपनी pregnancy में थी mtp act में कितना time मेंशन है 20 weeks का victim को कितना time होआ था 24 weeks तो according to law she was not allowed to abort the child क्योंकि court ने भी decide किया court ने भी देखा कि वो उसके लिए इतनी fit नहीं है उसकी जान का खत्रा हो सकता है तो court ने उसको 24 weeks और as per law में जैसे 20 weeks given है तो उसे allow नहीं किया but supreme court ने वो इस decision struck down करा और under proper guidance of a medical practitioner supreme court allowed that teenage girl to abort the child और जब supreme court ने allow किया तब वो 28 weeks की pregnant थी तो 1971 act के 20 weeks से भी जादा 8 weeks उपर supreme court allow करता है तो यहीं से हमें लगता है पता कि 71 वाले act को भी amend करने की जरूरत थी उसमें भी कुछ कमिया थी जिसको जो women की freedom of choice को रोक रही थी जो women को limit कर रही थी कि married women only married women are allowed to abort the child इसलिए year 2021 में MTP act 1971 finally amend होता है लोकसभा में bill introduce होता है और पास होता है 17th March 2020 में राज्यसभा में 16th March 2021 में पास होके president की accent मिलती है 25 March 2021 में यह date काफी important है exam point of view से याद रखियेगा MTP amendment act 2021 में changes क्या हुए आए देखते हैं section 3 subsection 2 के clause B में 20 weeks को 24 weeks तक period बढ़ाया गया और 24 weeks किन women की categories पे applicable होता है वो categories rule 3 B में mention की गई जो maximum 24 weeks का period the station period increase किया है वो किन women के लिए increase किया है जो women survivor है sexual assault की जो women incest sufferers है widows है differently abled है या minors है मतलब उन special circumstances में 20 weeks के अलावा 24 weeks तक एक women को अधिकार है child को abort करने का 1971 में जहां 12 weeks का time था वही 2021 में उसको 20 से 24 weeks कर दिया गया जहां 2 doctor के opinions के लिए 20 weeks का time था वहां पे medical की permission कर दी गई अगर 24 weeks के beyond भी abortion करवाना है तो मतलब जहां सबके लिए 20 weeks था वहां पे 20 to 24 weeks और beyond 24 weeks कर दिया गया MTP amendment में इसी amendment के बाद एक case आता है काफी important case है जो इस amendment act पे based था वह case है आपका acts versus principal secretary health and family welfare department 2022 जिसमें हमारे honorable chief justice डिवा चंदर चूर भी थे जिसमें जिसमें जे बी परदिवाला जी एंड एस बोपना जी भी थे जिसमें held किया गया कि every woman has arrived of safe and legal abortion up to 24 years of pregnancy 20 weeks का 24 weeks और judgment में held किया 24 weeks no matter of their marital status ये काफी important बात है जो MTP Act 1971 में married woman के लिए था वो amendment के बाद हो गया irrespective of their marital status because court has said distinction between married and unmarried woman was artificial and constitutionally unsustainable मतलब अगर married or varied woman में differentiate किया गया उसके उस right के लिए जो उसके लिए already बहुत difficult है तो ये constitutionally unstable भी है इसलिए इस तरह की प्रोवीजन को नहीं रखना चाहिए law में woman चाहे वो married हो चाहे वो unmarried हो उसको अधिकार होना चाहिए अपनी choice से child को abort करने का तो I hope आपको MTP Act की amendment abortion से related समझाई होगी I hope आपको clear हुआ होगा कि क्यूं amendment लाई गई थी और abortion laws हमारे क्या कहते हैं इसी तरह की further informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें thank you